मेरे प्रिया एक सो चालीस करोड परिवार जन दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र और अब पहुत लोगों का अभिप्राय है कि जन संख्या की दृस्ति से भी हम विश्व में नंबर एक पर है कि इतना बड़ा विशाल देश एक सो चालीस करोड देश कि मेरे भाई बहन मेरे परिवार जन आज आज़ादी का पर्व मना रहें मैं देश के कोटी कोटी जनों को देश और दुनिया में भारत को प्यार करने वाले भारत का सम्मान करने वाले भारत का गवरों करने वाले कोटी कोटी जनों को आज़ादी के इस महान पवित्र पर्व की अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं मेरे प्यारे परिवार जन पुझ्य बापू के नेत्रुत्व में असयोग का अंदोलन सत्याग्रण की मुमेंट और भगत्सी सुखदेव राजगुरु जैसे अनल गिनत वीरों का बलिदान उस पिड़ी में शायद ही कोई व्यक्ति होगा जिसने देश की आज़ादी में अपना योगदान न दिया हो मैं आज देश की आज़ादी के जंग में जिन जिन ने योगदान दिया है बलिदान दिये है त्याग किया है तपस्या की है उन सबको आदर पुर्वक नमन करता हूं उनका अभिनंदन करता हूं कि आज पंदर आगस्त महान क्रंतिकारी और अध्यात्म जीवन के रुशितुल्य प्रणेता सी अर्विंदों की 150 वी जेनती पूर्ण हो रही है ये वर्ष स्वामी दायानन सरस्वती के 150 वी जेनती का वर्ष है ये वर्ष रानी दुर्गावती के 500 वी जन्व सती का बहुती पवित्र आउसर है जो पुरा देश बड़े धाम दुम से मनाने वाला है आ ये वर्ष मिरा भाई भक्ति यूग की सिर्मोर मिरा भाई के 525 वर्ष का भी ये पामन पर्व है ये वार जो 26 जन्वरी हम मनाएंगे वो हमारे गणतंत्र दुएस की 35 वर्ष गांट होगी अनेक प्रकार से अनेक आउसर अनेक संभावनाएं राष्ट निर्मान में जुटे रहने के लिए पल पल नई प्रेरना पल पल नई छेतना पल पल सपने पल पल संकल्प शायद इससे बड़ा कोई अवसर नहीं हो सकता मेरे प्यारे परिवार जन इस बार प्राकृतिक आपदा ने देश के अनेक हिस्सों में अकल्पनियां संकट पैदा किये जिन परिवारों ने इस संकट में सहन किया है मैं उन सभी परिवार जनों के प्रती अपनी संवेदना प्रगड करता हूं और राज्य केंद्र सरकार मिल करके उन सभी संकटों से जल्दी से मुक्त हो करके फिर तेज गती से आगे बढ़ेंगे इम इस वाद दिलाता हूं मेरे प्यारे परिवार जनों पिछले कुछ सप्ता नौर्थ इस्ट में विशेश करमनीपूर में और इंदुस्तान के अन्य कुछ भागों में लेकिन विशेश करमनीपूर में जो हिंसा का दोर चला कई लोगों का अपना जीवन खोना पड़ा मां बेटियों के सम्मान के साथ खिलवार हुआ लेकिन कुछ दिनों से लगातार शांती की खबरे आ रही हैं देश मनीपूर के लोगों के साथ हैं देश मनीपूर के लोगों को पिछले कुछ दिनों से जो शांती बनाय रखी है उश शांती के पर्व को आगे बढ़ाएं और शांती से इस समाधान का रास्ता निकलेगा और राज्य और केंद्र सरकार मिल करके उन समस्याओं के समाधान के लिए भरपूर प्यास कर रही है करती रहेगी मेरे प्यारे परिवार जनों जब हम इतिहास की तरम नजर करते हैं तो इतिहास में कुछ पल ऐसे आते हैं जो अपनी अमीट छाप छोड़ कर जाते हैं और उसका प्रभाव सदियों तक रहता है और कभी-कभी शुरुआत में वो बहुत छोटा लगता है छोटी सी घटना लगती है लेकिन वो अनेक समस्याओं की जड़ बन जाती है हमें आधे हजार बारा सो साल पहले इस देश पर आकर्मन हुआ एक छोटे से राज के छोटे से राजा का पराजय हुआ लेकिन तब पता तक नहीं था कि एक घटना भारत को हजार सार की गुलामी में फसा देगी और हम गुलामी में जगड़ते गए जगड़ते गए जगड़ते गए जगड़ते गए जो आया लूडता गया जो जिसका मन चाहा हम पे सवार हो गया कैसा विप्रित काल रहा होगा हजार साल का मेरे प्यारे परिवार जनों गटना छोटी क्यों नहों लेकिन हजार साल तक प्रभाव छोड़के रही है लेकिन मैं आज इस बात का जिक्र इसले करना चाहता हूं कि भारत के वीरों ने इस कालखंड में कोई गुभाग ऐसा नहीं था कोई समय ऐसा नहीं था जब उन्होंने देश की आजाती के लोग को गल्ता न रखा हो बलिदान की परंपरा न बनाई को माभारती पेडियों से मुक्त होने के लिए उठ खड़ी हुई थी जंजिरों को जग्जोर रही थी और देश की नारी शक्ती देश की वासक्ते देश के किसान देश के गाउं के लोग मद्दूर कोई हिंदुस्तानी ऐसा नहीं था जो आजादी के सपने को लेकर के जीता आजादी को पाने के लिए मर मिटलने के लिए तयार होने वालों की एक बड़ी ठोस तयार हो गई दि isso ऍशेलर में जवानी खपाने वाले आनेक महऽ पुरुष है हमारे देश की आजादी क्यों गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए लगे हुए मेरे प्यारे परिवार जनों जन चेतना को व्यापक रूप त्याग और तपस्या का व्यापक रूप जन जन के अंदर एक नए विश्वाज जगाने वाला वपल आखिरकर 1947 में देश आजाद हुआ हजार साल की गुलामी में संजोय हुए सपने देश वाद्चिये पूरे करते हुए देखे साथियों मैं हजार साल पहले की बात इसलिए कह रहा हूँ मैं देख रहा हूँ फिर एक बार देश के सामने एक मोका आया है इस ऐसे कालखन में हम जी रहे हैं ऐसे कालखन में हमने प्रवेश किया है और यह हमारा सवभाग्य है कि भारत के ऐसे अमरित काल में यह अमरित काल का पहला वर्ष है या तो हम जवानी में जी रहे हैं या हम माभारतिगी की गोद में जन्म ले चुके हैं और ये कानखन मेरे शब्द लिख करके रखे मेरे प्यारे प्यरिवार जनों इस कानखन में जो हम करेंगे जो कदम उठाएंगे जितना त्याग करेंगे तपस्या करेंगे सर्वजिन हिताएं सर्वजिन सुखाएं एक के बाद एक फैसले लेंगे आने वाले एक हजार साल का देश का स्वननिम इतिहास उससे अंकुरित होने वाला है इस कानखन में होने वाली घटमाएं आगामी एक हजार साल के लिए इसका प्रभाव पैदा करने वाली है गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकला हुआ देश पंच प्राण को समर्पित हो करके एक नए आत्म विश्वास के साथ आज आगे बढ़ रहा है नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए वो जी जान से जुड़ रहा है मेरी भारत मा था जो कभी उर्जा का सामर्थ था लेकिन राख के धेर में दबी पड़ी थी वो भारत मा एक सो चालिस करोर देश वास्यों के पुरसार थे उनकी चेतना से उनकी उर्जा से फिर एक बार जागर्थ हो चुकी है मा भारती जागर्थ हो चुकी है और मैं साब देख रहा हूं दोस्तों यही काल घंडे पिछले नव दस साल हमने अनुपों किया है बिश्व घर में भारत की चेतना के प्रती भारत के सामर्थ पती एक नया अकर्षन नया विश्वास नई आश्वा पैदा हुई है और यह प्रकाश पुंज जो भारत से उठा है वो बिश्व को उसमें अपने लिए जोती नजर आ रही है विश्व को एक नया विश्वास प्यादा हो रहा है हमारा सौभाग्य है कुछ ऐसी चीजे हमारे पास है तो हमारे पूर्वजोंने हमें विरासत में दी है और वर्तवान कार्खन ने गड़ी है आज हमारे पास देमोग्राफी है आज हमारे पास डेमोक्रेसी है आज हमारे पास डाइवर्सिटी है डेमोग्राफी डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी की ये त्रिमेरी भारत के हर सपने को साकेर करने का सामर्थ रखी आज पूरे बिश्व में वहां देशों की उम्र धल रही ड़नाओं पर है तब भारत योवान की तरफ उर्जावान होकर के बढ़ रहा है कितने बड़े गवरों का कालखंड है कि आज 30 साल की कम आयू की जन संख्या दुनिया में सरवादी कहीं है तो ये मेरे भारत मा की गोद में है ये मेरे देश में है आख्टी साल चे कम उमर की नवजवान हो मेरे देश के पास हो कोटी कोटी भुजाएं हो कोटी कोटी मस्तिस्क हो कोटी कोटी सपने कोटी कोटी संकल्प हो तो भाई यो भेरो मेरे प्ये परिवार जनो हम इच्छित परणाम प्राप्त करके रह सकते हैं कि मेरे प्यारे पीदे बएर जनों लो कि देश का भाग्य विश्किन घटनाय बदल देती यह सामर्थ देश की भाग्य को बदल देता है भारत एक हजार साल की गुलामी और आने वाले एक हजार साल के भव्य हारत के बिच में पड़ाव पर हम खड़े हैं एक एसी संदी पर खड़े हैं और इसलिए अब हमें न रुकना है न दुवीधा में जीना है कि मेरे प्यारे प्रिवार परिवार जनों कि हमें खोई हुई उस विरासत का गर्व करते हुए कि खोई हुई समरुद्धी को प्राप्त करते हुए हमें फिर एक बार और यह बात मान के चले हम जो भी करेंगे हम जो भी कदम उठाएंगे हम जो भी फैसला लेंगे वह अगले एक हजार साल तक अपनी दिशान निर्धारित करने वाला है भारत के भाग्य को लिखने वाला है मैं आज मेरे देश के नवजवानों को मेरे देश की बेटे बेटियों को यह जुरूर कहना चाहूंगा जो सवभाग्य आज मेरी युवाओं को मिला है ऐसा सवभाग्य शाहिद ही किसी के नसीब होता है जो आपके नसीब हुआ है और इसलिए हमें ये घवाना नहीं है युवाशक्ति पर मेरा भरोसा है युवाशक्ति में सामर्थ है और हमारी नीतियां हमारी रीतियां भी उस युवाश सामर्थ को और बल देने के लिए है आज मेरे युवाओं ने दुनिया में पहले तीन स्टार्ट अप इकोसिस्टिम में भारत को स्थान दिला दिया है विश्व के युवाओं को अचंबा हो रहा है भारत की सामर्थ को ले करके भारत की इस ताकत को देख करके आज दुनिया टेक्नोलोजी ड्रीवन है और आने वाला यूग टेक्नोलोजी से प्रभावित रहने वाला है और तब टेक्नोलोजी में भारत की जो टैलेंट है उसकी एक नई भूमी का रहने वाली है मैं पिछरी दिनों जी ट्वेंटी समीट में बाली गया था और बाली में दुनिया के सम्रद्द सम्रद्द देश दुनिया के विक्सित देश भी उनकों मुख्या मुझे भारत की डीचिटल इंडिया की सभलता के लिए बारी क्यों से जानने के लिए इच्छुप हर को इसका सवाल पूस्ता था और जब मैं उनको कहता था कि भारत ने जो कमाल किया है न वो दिल्ली मुंबई चिनने तक सिमित नहीं है भारत ने जो कमाल कर रहा है मेरे टियर टूर टियर थ्री सिटी के युवां भी आज मेरे देश के भाग्य घड़ रहे हैं चोटे चोटे स्थान के मेरे नवजवान और मैं आज बड़े विस्वात से कहता हूं देश का यह जो सामर्त नया नजर आ रहा है हमारे चोटे शहर आकार और आबादी में चोटे हो सकते हैं यह हमारे चोटे चोटे शहर हमारे कस्पे आकार और आबादी में चोटे हो सकते हैं लेकिन आश्शा और अकांशा प्रयास और प्रभाव वो किसी से कम नहीं है वो सामर्थ उनके अंदर है नए एप्स नए सॉलूशन टेक्लोलोजी डिवाइस अग् 되고구 और कॉन बच्चे शुग्गी जॉपनी से निकले वे बच्चे आज ःगो दुनिया में परक्रम दिखा रहे ह। छोटे-छोटे गाम के छोटे-छोटे कस्पे के नवजवान हमारी बेटे-बेटियां आज कमाल दिखा रही है अब देखिए मेरे देश की सो जितनी स्कूल ऐसी है जहां के बच्चे सैटलाइट बना करके सैटलाइट छोड़ने की तैयारिया कर रही है अज हजारों टिंकरिंग लेब नई वैज्यानिकों का गर्भाधान कर रही है अज हजारों टिंकरिंग लेब लाखों बच्चों को साइंस और टेक्नलोजी के राह पर आगे बढ़ने के लिए प्रणा दे रहेंगे मैं मेरे देश के नवजवानों को कहना चाहता हूं अवसरों की कमी नहीं है आप जितने अवसर चाहेंगे ये देश आसमान से भी जादा आवसर आपने देने का सामर्त रखता है मैं आज लाд किले की पाचीश से मेरे देश की माताओं बहनों मेरे देश की बेटियों को रुदे से अविननदन करना चाहता हूं देश अजब पहुचा है अब विशेश शक्ती जुड़ रही है मेरी माता बहनों के मेरी आप आख ब्रगति के राह पर किल पड़ा है तो मैं मेरे किसान भाई बहनों का भी अभिनन्दन कर रहा चाहता हूं यह आपी का पुर्शार्थ है यह आपी का परिशम है कि देश आज क्रिशिक छेत्र में आगे बढ़ रहा है मैं मेरे मद्दूरों का मेरे स्रमीकों का मेरे प्रिय परिवार जन ऐसे कोटी कोटी स्रमीकों को आज मैं नमन करता हूँ उनका अभिनंदन कर रहा हूँ देश आज जो अधुनिकता की और बढ़ रहा है विश्व की तुलना करने वाले सामर्त के साथ नजर आ रहा है उसके पीछे मेरे देश के मजबुरों का मेरे देश के समीकों का बहुत बढ़ा योगदान है आज समय कहता है कि लाद के लेजी की प्राचिर से मैं उनका अभिनंदर करूँ उनका अभिवादन करूँ और ये मेरे परिवार्षन एक सो चालिस करोर देश मासी मेरे इन समीव को का रेड़ी पट्री वालों का कूल सब्जी बेचने वालों का हम सब्मान करते हैं मेरे देश को आगे बढ़ाने में मेरे देश को प्रगेति की नहीं हूं चाही पर ले जाने में प्रपेशनल्स की बहुत बड़ी भूमिका है बढ़ती रही है चाहे साइन्टिस हो चाहे इंजीनियर्स हो डॉक्टर्स हो नर्सिस हो सिख्षक हो आचार्य हो इन्युवर्सिटीज हो गुरुकुल हो हर कोई माभात्र भारती का भविश्य उज्वाल बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत से लगा हुआ है मेरे प्यारे परिवार जनों राष्ट्रिय चेतना वो एक ऐसा शब्द है जो हमें चिंताओं से मुक्त कर रहा है और आज वो राष्ट्रिय चेतना यह सिद्ध कर रही है भारत का सबसे बड़ा सामर्त बना है भरोसा भारत का सबसे बड़ा बना अव्या सामर्त बना है विश्वास जन जन में हमारा विश्वास जन जन का सरकार पर विश्वास जन जन का देश के उजवल भविश्य पर विश्वास और विश्व का भी भारत के प्रति विश्वा वास हमारी नीतियों का है हमारी रीति का है भारत के उजवल भविश्व करो जिस निर्दाडी मझबूत कदम से आगे बठा रहें उसका है भावयो मैरे प्यारे परिवार जनों यह भात निश्चीत है कि भारत का सामर्थ और भारत के संभाव ना होए विश्वास की नई बुलंदियों को पार करने वाली है और ये विश्वास की नई बुलंदिया नए सामर्थरों के लिए करके चलनी चाहिए आज देश में G20 समीट के महमान नवाजी का भारत को आउसर मिला है अब पिछले एक साल से हिंदुस्तान के हर कोने में जिस प्रकार से G20 के अनेक ऐसे आयोजन हुए अनेक कारकम हुए है उसने देश के सामान नमानवी के सामर्थ को विश्व को परिचित करा जिया है भार्त की विविदिता का परिशा करा है, भारत के डाइवरसिटी को दुनिया अचम्बे से देख रही है, और उसके कारण भार्त के तश्री मारकर्शन बड़ा है, भारत को जानने की, समझने की इच्छा जगी। उसी प्रकार से आप देखिए एक्सपोर्ट आज भारत का एक्सपोर्ट के तेजी से बढ़ रहा है और मैं कहना चाहता हूँ दुनिया के एक्सपोर्ट इन सारे मानलंडों के आधार पर कह रहे हैं कि अब भारत रुकने वाला नहीं है दुनिया की कोई भी रेटिंग एजनसी होगी तो भारत का गवरव कर रही है कोरोना काल के बाद दुनिया एक नए सिरे से सोचने लगी और मैं भी स्वाथ से देख रहा हूँ कि जिस प्रकार से वितिये महा युद्ध के बाद वितिये विश्व युद्ध के बाद दुनिया ने एक नया वर्ल ओर्डर अकार लिया था मैं साप साप देख रहा हूँ कि करोना के बाद एक नया विश्व ओर्डर एक नया ग्लोबर ओर्डर एक नया जियो पॉलिटिकल इक्वेशन यह बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है जियो पॉलिटिकल इक्वेशन की सारे या थाय बदल रही है परिवाशाय बदल रही है और मेरे प्यारे परिवार जनों आप गव्रव करेंगे बदलते हुए विश्व को शेप देने में आज मेरे 140 करोर देश बादियों आपका सामर्थ नजर आ रहा है आप निरनायक मोड पर खड़े हैं और कोरोना काल में भारत ने जिस पकार से देश को आगे बढ़ाया दुनिया ने हमारे सामर्थ को देखा है जब दुनिया के सप्लाइचें तहस नहस हो गई थी बड़ी बड़ी अर्थ व्योस्ताओं पर दबाव था उस समय भी हमने कहा था हमें विश्वकांग विकास देखना है तो मानव कैंदरी होना चाहिए मानवियस संवेदनाओं से भरा हुआ होना चाहिए और तब जाकर के समस्याओं का सही समाधान निकालेंगे और कोविड ने हमें चिखाया है यह हमें मजबूर किया है लेकिन मानविय सम्मेदनावस को छोड़ करके हम विश्व का कल्यान नहीं करते हैं आज भारत ग्लोबल साउथ की आवाज बन रहा है भारत की समर्द्र विरासर आज दुनिया के लिए एक आउसर बन रहा है ग्लोबल एकोनामिक ग्लोबल सप्लाइचेन मैं भारत के हिस्सेदारी मैं पक्ता भी स्वाथ से कहता हूं आज जो भारत परिसीदी पैदा हुई आज जो भारत ने कमाया है वो दुनिया में स्थीरता की गारंटी लेकर काया है अब न हमारे मन में न एक सो चालीस करोड मेरे परिवार जुनों के मन में और नहीं दुनिया के मन में कोई इपस हैं कोई बटस हैं पिस्वास बन चुका है मेरे प्यारे देश वास्यों अब गैंध हमारे पाले में हमें आउसर जाने नहीं देना चाहिए हमें मोका छोड़ना नहीं चाहिए भारत में मैं मेरे देश वाच्यों का इसलिए भी अभिन्दन करता हूं कि मेरे देश वाच्यों में एक नीर शीर विवेक का सामर्त है समझ्याओं की जड़ों को समझने का सामर्त है और इसलिए 2014 में मेरे देश वाच्यों ने 30 सान के अनुभाव के बाद ताइक किया कि देश को आगे ले जाना है तो स्थीर सरकार चाहिए मजबूत सरकार चाहिए पू ना भमत वाली सरकार चाहिए और देश वाच्यों ने एक मजबूत और स्थीर सरकार बनाई और तीन दसकों के जो अनिश्चित्ता का कालखन था जो राजनितिक मजबुरियों से देश जकड़ा हुआ था उसे मुक्ति बली है मेरे प्यारे परिवार जुनों देश के पास आज एक ऐसी सरकार है कुछ सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए एसके संतुलित विकास के लिए समय का पल पल और जनता की पाई पाई जनता की भाई के लिए लगा रही है और मेरी सरकार मेरे देश वासियों का बान एक बात से जुड़ा हुआ है हमारे हर दिने हमारे हर दिशा उसका एक ही मांदन है नेशन फास्ट राष्ट प्रधाम और राष्ट प्रधाम यही दुर्गामी परणाम सकारात्मक्त परणाम पैदा करने वाला है देश में बड़े स्तर पर काम हो रहा है और लेकिन मैं कहना चाहूंगा 2014 में आपने एक मजबुत सरकार बनाई और मैं कहता हूँ 2014 में और 2019 में आपने एक सरकार फॉर्म की तो मोदी में रिफॉर्म करने की हिम्मत आई आपने ऐसी सरकार फॉर्म की कि मोदी को रिफॉर्म की हिम्मत आई और जब मोदी ने एक के बाद रिफॉर्म किये तो मेरे बुरे करसी के लोग मेरे लाखो हाथ पैर जो हिंदुस्तान के कौने कौने में सरकार के हिस्से के रूपे काम कर रहे हैं उन्होंने विरोक्रसी ने ट्रांसफॉर्म करने के लिए पर्फॉर्म करने की जिम्मेवारी बख्भी निभाई और उन्होंने पर्फॉर्म करके दिखाया और जनता जनारदन जुन गई तो व तो ट्राम्स ट्रांस्फॉर्म होता भी नजर आ रहा है और इसलिए रिफॉर्म पर्फॉर्म ट्रांस्फॉर्म यह कालखन अब भारत के भविश्च को गड़ रहा है और हमारी सोच देश की उस ताकतों को बढ़ावा देने पर है जो आने वाले एक हजार साल की नीव को मजबूत करने वाले दुनिया को युवा शक्ति की जरूत है युवा स्कील की जरूत है हमने अलग स्कील मिलिस्ट्री बनाई वो भारत की आवश्चक्ताओं को तो पूरी करेगी वो कि कभी सामर्थ सवरकीं है हमने जलो संपी जल शक्ती मनत्राले बनाया मंत्राले की बनाने की रच्छनाक हभी जरू एनालीस्स करेगा न तो इस सरकार के मन मस्तिश को दरे अच्छे धंग से आप समなझ पाएंगे हम लिए जलोव शक्ति मनृ नविलिक अंट्राले बनाया परियावन की रक्षा के लिए पानी के प्रती संबेदन सिल व्यवस्ताई विक्षित हो उस पर हम बल्द रहे हैं हमारे देश में कोरोना के बाद दुनिया देख रहे हैं होलिस्टिक हेल्थ कैर यह समय की मांग है हमने अलग आयूश मंत्राले बनाया और योग और आयूश आ अपना पर्चम लहरा रहे हैं हमने दुनिया को हमारे कमीटमेंट के और विश्व का हमारे प्रतिधान गया है कि अगर हम highlight the प्रामर्थ को नकार देंगे तो फिर दुनिया कैसे चुकार करेंगे लेकिन जब मंत्रा नहीं बना तो दुनिया को भी उसका मुल्य समझ नहीं आया मत्षपालन हमारा इतना बड़ा समुद्री तट हमारे कोटी-कोटी मचवारे भाई भाई वहन उनका कल्यान भी हमारे दिल लेकिन समाज की हर्थ व्यवस्ता का इक बड़ा हिस्सा है कॉपरेटिम मुमें उसको बल देने के लिए घर देश के कौने लोग तांत्र की सब से बड़ी काई को मज्मूत मंद कर देख लिए हमने अलक कोपरेटिम मंत्रा नहीं बनाया और वो हमारी सहकारी संस्ताइं उसका जाल बिछा रहा है तकी गरीब से गरीब की वहां सुनवाई हो उसकी आवश्यक्ताओं की पूर्ति हो और वो भी रास्ट की विकास की योगदान में एक छोटी हिकाई का हिस्सा बन करके उसमें वो योगदान दे रखें हम ले सहकार से सम्रदिका रास्त आया है यह मेरे प्यारे परिवार जोनों कि जब हम लोग चवदा में आये थे तो हम है वैश्वीक अर्थ बवस्ता में हैं दस्वे नंबर पर जो और कि आज कि एक सो चालीस करीड करोर देशवास्यों का पुरसार्थ रंग लाया है कि हम विश्वकी अर्थ बवस्ता में पांच में नंबर पर पहुंच चुके है और यह ऐसे ही नहीं हुआ है कि जग ब्रस्ताचार का राक्षस कि देश को दबोचे हुए थे लाखों करोड के गोटाले अर्थ व्यवस्ता को डावा डोल कर रहे थे गवर्नांस प्रजाइल फाइल में देश की पहचान होने लग केजिस को हमने बढ़ कि बंद किया मजबूरत आर्थ व्यवस्ता बनाई हमने गरीब कल्यां के लिए जादा से जादा धन खर्चने का प्रयास किया और आज मैं देश वास्यों को बताना चाहता हूं कि जब देश आर्थिक रुप से सम्रिद्ध होता है तो सिर्प तीजोर का पाई पाई अगर इमानदारी से जंता जनादन के लिए खर्च करने का संकर्प लेनी वाली सरकारों तो प्रणाम के साथ है मैं दत साल का हिसाब तिरंगे की साक्षी पहें लाज के लिए की 25 से मेरे देश वास्यों को दे रहा हूं आंकले देख कर के आपको लगेगा कि इतना बड़ा बड़ा इतना बड़ा सामरत है दस साल पहले राज्यों को तीस लाग करोड रुपिये भारत सरकार के तरब से जाते से पिछले नव साल में ये आंकड़ा सो लाग करोड पर पहुंचा है पहले स्थानिय निकायत के विकात के लिए भारत सरकार के खजाने से 70,000 करोड प्या जाता था आज वो 3,000,000 करोड से भी जादा जा रहा है पहले गरीबों के घर बनाने के लिए 90,000 करोड रुपया खर्च होता था आज वो 4 गुना होकर के 4,000,000 करोड से भी जादा खर्च गरीबों के घर बनाने हो रहा है पहले गरीबों को यूरिया सस्ता मिले जो यूरिया की बैग दुनिया के कुछ बाजारों में तीने जारों में बिक्ती है वो यूरिया की बैग मेरे किसानों को 300 में मिले और इसलिए देश की सरकार 10,000,000 करोड रुपया मेरे किसानों के यूरिया में सबसिड़ी दे रहा है मुद्रा यूजना 20,000,000,000,000 करोड रुपये उससे भी जादा मेरे देश के नवजवानों को स्वनरोजगार के लिए अपने वैवसाय के लिए अपने कारोबार के लिए दिए हैं आठ करोन लोगों ने नया कारोबार स्वर किया है और आठ करोन लोगों ने कारोबार स्वर किया है ता नहीं हर कारोबारी ने एक या दो एक या दो लोगों को रोजगार दिया है 810 करोन नए लोगों को रोजगार दिने का सामरतिया ये मुद्रा योजना से लाब लेने वाले 8 करोन नागरी को करा MSM इसको करीब 3.5 लाग करोन रुपे की मदद से कोरोना के संकट मैं भी उनको दूबने नहीं दिया मरने नहीं दिया उनको एक ताकत दी है One Rank One Pension मेरे देश के सेना के जवानों का एक सम्मान का भी शहता सतन हजार करोन रुपेया भारत की तीजोरी से आज पहुँचा है मेरे निवरुत्त सेना के नायकों के जेब में उनके परिवार में पहुँचा है सभी केटेगरी में मैंने तो कुछी गिनाये में ज़्यादा समय लेना नहीं चाहता है हर केटेगरी में पहले की तुलना में अनेक गुणा फन देश के विकास के लिए कौने कौने में रोजगार पैड़ा करने के लिए पाई पाई का उप्योग भारत का भाग्य बदनने के लिए हो और इसलिए हमने काम किया है और मेरे प्यारे प्यावार प्याजनों इतना ही नहीं हमने इन सारे प्रयासों का परनाम है कि आज पाँच साल में साड़े तेरा करोड मेरे गरीब भाईबेण गरीबी की जंजरों को तोड़ करके नियो मिल्लस मिल्लस के रूप में बहाराय है जीवन का इससे बड़ा कोई संतोस नहीं होता मेरे प्यारे प्रिवार जुनों और जब साड़े 13 करोड लोग करीबी की इस मुसिबतों से बार निकलते हैं तो कैसी कैसी योजना उनको मदद दी है उनको आवास योजना का लाब बिलना पी-म स्वनिदी से 50,000 करोड रुपिया रेडी पट्री वालों तक पहुंचाया है आने वाले दिनों में आने वाली विश्व कर्मा जैनती पर एक कारिकम हम आग लागू करेंगे इस विश्व कर्मा जैनती पर हम करिब 13-15,000 करोड रुपिया से जो परमपरागर कौशल्य से रहने वाले लोग जो ओजार से और अपने हाथ से काम करने वाला वर्ग है हमारे सुथार हो, हमारे सोनार हो, हमारे राजमिस्त्री हो, हमारे कपड़े धोने वाले काम करने वाले लोग हो, हमारे बाल काटने वाले भाई परिवार हो ऐसे लोगों को एक नई ताकत देने के लिए हम आने वाले महिने में विश्व कर्मा जैन्टी उपर विश्व कर्मा योजरा लॉंच करेंगे और करीब 13-15,000 करोड से उसका प्रारंब करेंगे हमने PM किसान संवान निजी में 20,00,00,00 करोड रुपया सीजा मेरे देश के किसानों के खाते में जमा किया है हमने जल जीवन मिशन हर गर में सुद्ध पानी पहुँचे 2,00,00 करोड रुपया खर्च किया है हमने आईश्मान भारती होजना ताकि गरीब को बिमारी के कारण अस्पताल जाने से जो मुसिबत होती है उसको बुक्ति दिलाना उसको दमाई मिले उसका उप्चार हो अप्रेशन हो अच्छे से अच्छी हो अस्पतार ने हो वे ने हिश्मान भारती हो जना के ताहक सत्तर हजार करोड रूपय हमने लगाये हैं पशुदन जैस नें को रोना वयक्शन की बात तो को याद है 40,000 करोड रुपय लगाए वो तो याद है लेकिन आपको जान करके खुशी होगी हमने पशुदन को बचाने के लिए करीब करीब 15,000 करोड रुपया पशुदन के टिका करन के लिए लगाया है मेरे प्यारे देश वास्चितों मेरे प्यारे प्यारिवार जनों जनाव सजी केंद्रों ने देश के सीनियर सिटिजन्स को देश के मध्यंबर के परिवार को एक नई ताकत दी है जिस संयुक्त परिवार में अगर किसी को एक डाइबिडिस जैसा हो जाए दो तीन हजार रुपया दवाई का बिल स्वाबाविक हो जाता है हम ने जनाव सजी केंद्र से जो दवाई बाजार में 100 रुपय में मिलती है दस रुपय, 15 रुपय, 20 रुपय में दी और आज देश में 1000 जनाव सजी केंद्रों से मेरे इन बिमारी में जिनको दवाई की जरूरत थी ऐसे लोगों के करीब 20,000 करोड रुपिया उनके जेब में बचा है और यह ज्यादातर मद्दिम्बर के परिवार के लोग है लेकिन आज उसकी सफंता को देखके हुए मैं देश वाद्शियों को कहना चाहता हूं जैसे ह कश्ध में विश्वकर्व योजना लेकर्गे समाज के उस्वर्ट को चुने वाले हैं अब देश में 10 जबार जनौशदी केंदर से हम 25,000 जनौशदी केंदर का लक्ष लेकर के आनेवाले दिनों में काम करने वाले हैं मेरे प्यारे पडिवार जैसे जब देश में गरीभी कम होती है तो देश की मद्यंबर की तांकत बहुत बढ़ती है और अगर दुनिया में और मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं कि आने वाले पांच साल में मोधी का गारंटी है देश पहले तीज वैश्विक एकॉनों में अपना जगा ले लेगा यह पक्ता जगा ले लेगा आज जो साड़े 13 करोड गरीबी से बाहर आए हुए लोग है वो एक प्रकरद मद्यंबर की ताकत बन जाते है जब गरीब की खरीच सक्ति बढ़ती है तो मद्यंबर की प्यापार शक्ति बढ़ती है जब गाउं की खरीच सक्ति बढ़ती है तब क प्रश्बे और शहर की आर्थिक वबस्ता और तेजगती से दोड़ती है और यही इंटरकनेक्टेड हमारा अर्थचक्र होता है हम उसको बल लेकर के आगे चलना चाहते हैं मेरे प्यारे परिवार जनों शहर के अंदर जो कमजोर लोग रहते हैं बिना घर को मुसिबत रहती ह मद्नमबर के परिवार अपना खुद का घर का सपना देख रहे है हम उसके लिए भी आने वाले कुछ सालों के लिए एक योधना लेकर करके आ रहे हैं और जिसमें ऐसे मेरे परिवार जन जो शहरों में अपना घर में रहते हैं लेकि किराय के मकान पे रहते हैं जुगी जोपणी में रहते हैं चाल में रहते हैं अनाथराइज कॉलोनीज में रहते हैं ऐसे मेरे परिवार जन अगर अपना मकान बनाना चाहते हैं तो बैंक से जो लोन मिलेग उसके ब्याज के अंदर राहत दे करके लाखों रुप्यों की मदद करने का हमने निरणे किया है मेरे मद्यमबर के परिवार को जब 2,003,005,001 इंकब्रेक की सिमा बढ़ जाती है तो सबसे बड़ा लाब सेलरी कलास को होता है मेरे मद्यमबर को होता है इंटरनेट का डेटा बहुत मेंगा था 2014 के पहले अग दुनिया का सबसे सस्ता इंटरनेट का डेटा का खर्चा हो रहा है हर परिवार के पैसे बच रहे हैं मेरे प्यारे परिवार जनो बिश्व कोराना के बाद अभी तक उफर नहीं पाया है युद्ध ने फिर एक नहीं मुसिबत पादा की है आज दुनिया महंगाई के संकर से जूज रही है पूरी दुनिया की अर्थे ववस्ता को महंगाई ने दबोच के रखा है हम भी दुनिया से जिन सामान की जरुद होती है लाते हैं तो हमें सामान तो इंपोर्ट करते हैं हमारा दुरबाग यह है कि महंगाई भी इंपोर्ट करनी पड़ती है कि पूरी दुनिया को तारे परिवार जनों भारत ने महेंगाई को नियंत्रित रखने के लिए बर्सक प्रयास किये कि पिछले कालखंज की तुलना में हमें कुछ सभलता भी मिली है लेकिन इतने से संतोस नहीं मान सकते दुलिया से हमारी चीची अच्छी है इतने बात से हम सोथ नहीं सकते मुझे तो मेरे देश वास्यों को महंगाई की ताक बोज कम से कम हो इस दिशा में और भी कदम उठाने हैं और हम उस कदम को उठाके साथ ने रहेंगे मेरा प्रयाव निरंतर जारी रहेंगा मेरे प्यारे परिवार जनों ओडेश कि अने एक शमता को लेकर के आगे बढ़ रहा है देश अधुलिक्ता की तरह अगे बढ़ने के लिए काम कर रहा है आज देश रीन्यूबल हैनरजी पर काम कर रहा है आज और हाइडरोजन पर काम गए देश की स्पेस फेक्षन ता बढ़ रही है तो देश की डीप सी मिशन में भी सबलता के साथ आगे चल रहा है देश में रेल आदूलिक हो रही है तो बंदे भारत बुलेट ट्रेल भी आज देश के दर काम कर रही है गाउं गाउं पक्की सड़के ब प्रेणों डीएपी उस पर काम हो रहा है तो दुश्रे तरफ जैवी खेती पर भी हम बलदर रहे हैं आज किसान उत्पाजक संग एप्यों का निर्मान हो रहा है तो हम सेमी कंडुक्टर का भी निर्मान करने के लिए चाह रहे हम दिव्यांग जनों के लिए एक सुगम भा है कि आज बारत पुरानी सोच पुराने धरे को छोड़ करके लक्षों को प्राप्त करने के ज़रा से चल रहा है और जो मैं कहता हूं ना कि जिसका सिलान्याज हमारी सरकार करती है उसका उधरन भी हमारे काल खर्मे करते हैं इन दिनों जो मैं सिलानियास कर रहा हूँ न आप लिख के रखिए उसके उद्धातन भी आप सबने मेरे नसिब में ही छोड़े हुए है हमारी कारिश हंस्कृती बड़ा सोचना दूर का सोचना सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय सोचना यह हमारी कारिश हैली रही है और सोच से भी जादा संकल्प से भी जादा हाँचिल कैसे करना इस उर्जा के साथ हम काम करते हैं हमने आज़ादी के काल अमरिज सरोवर बनारे का संकल्प किया था उस समय हमने हर जिले में 75 अमरिज सरोवर बनारे का संकल्प किया था करीब 55 अमरिज सरोवर की कल्पना की थी लेकिन आज करीब करीब 75 अमरिज सरोवर का काम मिर्मान हो रहा है यह अपने आप में बहुत बिड़ा काम हो रहा है जन शक्ति और जल शक्ति की ताकत हारत के परियावरण के रक्षा में भी काम आने वादी है अठारा अजार गाउं तक बिजली पहुचाना जन तंक बेन खाते खोलना पेट्कियों के लिए साउचालाई बनाना सारे टार्गेट समय के पहले पूरी शक्ति से पूरे कड़गा और जब बारत ठान लेता है तो उसे पूरा करके जाता है यह हमारा ट्रेक रकॉर्ड कहता ह है 200 करोड वैक्सिनेशन का काम दुनियां हमें जब कुछती है 200 करोड चुनती है उनकी आखे फड़ जाती है इतना बड़ा काम कि मेरे देश के अंगनवाडी वरकर हमारी आसा वरकर हमारी हेल्थ वरकर उन्होंने करके दिख यह मेरे देश का सामर्थ है फाउजी को करने वाला मेरा देश है 700 जिलों तक हम पहुंच चुके हैं और अब 6G की भी तैयरी कर रहे हैं हमने टास्पोर्ट बना दिया है रिन्यूबल एनर्जी हम टार्गेट से पहले चले हैं हमने रिन्यूबल एनर्जी 2030 का जो टार्गेट तैय किया था 212 में इसको पुरा कर दि दिया हमने इखर्णम में 20% कि बात कई थी वह हैं ने समय से 5 जाल पहले पुरा कर दिया हमने 500 billion dollar का एक्श्पर्ट की बात की थी वह भी समय के पहले 500 billion dollar से ज़्यादा कर दिया हमने ताई कि है जो हमारे देश में पचीज साल से चर्चा हो रही थी कि देश में नई संसत बने पारला में का कोई सत्र ऐसा नहीं था नई संसत गे ये मोदी है समय के पहले नई संसत बना करके रख दिया मेरे पहले भाई दे न ये ताकाम करने वाली जरकार है, निर्धारी लच्छों को पार करने वाली जरकार है, ये नया भारत है, ये आपको विश्वास से भरा हुआ भारत है, ये संकल्पों को चरितार करने के लिए जी जान से जुटा हुआ भारत है, और इसलिए ये भारत न रुकता है, ये भारत न ठकता है ये भारत न हापता है और नहीं ये भारत हारता है और इसलिए मेरे प्यारे परिवार जोनों आर्थिक शक्ती भड़ी है तो हमारी शामरीक शक्ती को भी एक नई ताकत बिली है हमारी सीमा पहले से अधिक शुरक्षित हुई है और मेरे सीमा पर बैटे हुए मेरे जबान जो देश की सिमाओं की रक्षा कर रहे हैं और मेरे देश के अंतरिक शुरक्षा के समालने वाले युनिफर्म फोर्सी में आज़ादी के इस पावन परवपर उनको भी अनेक अनेक बढ़ाई देते हुए मेरी बात को आगे बढ़ाता हूँ सेना का अधिकर्ण हो हमारी सेना युवा बने हमारी सेमा बैटल के लिए रेड़ी युद्ध योग्य बने इसलिए निरंतर रिफॉम का काम आज हमारी सेना में हो रहा है मेरे प्यारे परिवाद जनों आए दिन हम लोग सुना करते थे यहां बम धमाका हुआ वहां बम धमाका हुआ हर जगा पे लिखा हुआ रहता था कि इस बैट को मच्छुना एनाउंस्मेंट होते रहते थे आज देश सुरक्षा के अनुभूती कर रहा है और जब सुरक्षा होती है शांती होती है तो प्रगती के नए अर्मान हम पूरे कर सकते हैं उसको लिए सीरियल बम धमाके का जबाना बीती हुई बात हो गई है निर्दोशों के जो मौत होते थे तो बीते हुए कल की बात हो गई है आज देश में आतंकी हमलों में भारी कमी आई है नकसल प्रभाविल छेत्रों में भी बहुत बड़ा बडलाव आया है बहुत बड़ा परिवर्तन का एक बातावन बना है मेरे प्यारे परिवार जनो प्रगेति के हर चीज में लेकिन जब 2047 हम एक विक्सित भारत का सपना लेकर के चल रहे है तब और वो सपना नहीं एक सो चालिस करोड देश वास्यों का संकल्प है और उस संकल्पों सिद्ध करने के लिए परिश्रम की पराकाश्ठा भी है है और उसकी सबसे बड़ी तांकत होती है वो राष्ट्रिय चरित्र होता है दुनिया में जिन जिन देशों ने प्रगती की है दुनिया में जो जो देश संकटों सो वो पार करके निकले है उस हर के उसमे हर चीज के साथ साथ एक महत्वपूर कैटलिक एजेंट रहा है वो राष्ट्रिय चरित्र रहा है और हमें राश्ट्रिय चरित्र के लिए और बल देते हुए हमें आगे बढ़ना होगा हमारा देश हमारा राश्ट्र चरित्र ओजस्वी हो तेजस्वी हो पुर्शार्थी हो पराक्रभी हो प्रकर हो यह हम सब का सामुहिद दाइत्व है और आने वाले 25 साल हम एक ही मंत्र को लेकर चले यह हमारे राष्ट्रिय चरित्र के सिर्मोर होना चाहिए एक्ता का संदेश भारत की एक्ता को जीना भारत की एक्ता को आँचाए ने ऐसी मेरी भाषा होगी नैसा मेरा कोई कदम होगा हर पल देश को जोडने का प्रयास मेरी तरब से भी होता रहेगा भारत की एक्ता हमें सामर्थे देती है उत्तर हो दक्चिन हो पुरब हो पतिम हो गाव हो शहर हो पुरूस हो नारी हो हम समने एक्ता के भाव के साथ और विवित्ता भरे देश में एक्ता का सामर्थ होता है और दूसरी महत्म की बात मैं देख रहा हूँ अगर 2047 में हमें हमारे देश को विख्सिज भारत के रूप में देखना है तो हमें स्रेश्ट भारत के मंत्र को जीना होगा हमें चरितार्ट करना होगा अब हमारे प्रोडक्षन में मैंने 2014 में कहा था जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट दुनिया के किसी भी टेबल पर मेकिन इंडिया चीज हो तो दुनिया को विस्वास होना चाहिए हमारी हर चीज हमारी सर्वीसिद होगी तो स्रेष्ट होगी हमारे शब्द की ताकत होगी तो स्रेष्ट होगी हमारी संस्ताय होगी तो स्रेष्ट होगी हमारी निर्णे प्रक्रिया होगी तो स्रेष्ट होगी यह स्रेष्ट अताका भाव लेकर कहवें चलना होगा तीसरी बात है कि पेश्ट में आगे बढ़ाने के लिए एक अतिरिक शक्ति का सामर्त भारत तो आगे लिए जाने वाला है और वो है विमेन लेट डेवलप्मेंट आज भारत गर्व से कह सकता है कि दुनिया में नागरी कुड्यन में अगर किसी एक देश में सबसे ज़्यदा विमेन चर्शन की बाद हो मेरी विमेन सायंटेश्ट उसका नेत्रुत प़कर रहे हैं अज विमेन सेलफ घ्रुप हो मेरी 2.,000,002,000 लगपति दीजी का लक्ष लेकर के आज विमेन सेलफ हेल्प गूप पे हम काम कर रहे हैं हम हमारी नारी सकतिके सामर्स को बढ़ावा देते हुए विमेन लेट डेवलप्मेंट के और जब G20 मैं मैंने विमेन लेट डेवलप्मेंट के वीशेव को आगे बढ़ाया है तो पुरा G20 समों इसके महत्वए को स्विकार कर रहा है और उसके महत्वए को स्विकार करकर के वो उसको बहुत बल दे रहे हैं उसी प्रकार से भारत विवित्ताओं से भरा देश है असंतुलिस विकास के हम शिकार रहे हैं मेरा पराया का करण हमारे देश के कुछ हिस से उसके शिकार रहे हैं अब हमें Regional aspirations को संतुलिस विकास को बल देना है और Regional aspirations को लेकर के उस बावना को हमें सनमान देते हुए जैसे हमारी भारत मा का कोई हमारा शरीर का कोई अंग अगर अविक्सित रहे तो हमारा शरीर विक्सित नहीं माना जाएगा हमारा शरीर का कोई अंग दुरुबल रहे तो हमारा शरीर स्वस्त नहीं माना जाएगा बैसे ही मेरी भारत माता उसका कोई एक भूभाग भी समाज का कोई तपका भी अगर दुलबल रहे तो मेरी भारत माता समरत हैं स्वस्ता ऐसा बैठकर हम नहीं बैठ सकते हैं और इसलिए regional aspirations को हमने address करने के आवस्ता हैं और इसलिए हम समाज का सर्वांगिर विकास हो सर्वापर्शी विकास हो भूभाग के हर छेत्र को उसकी अपनी तांकत को खिलने का आउसर मिले उत दिशा में आगे बढ़ना चाहते हैं मेरे प्यारे परिवार जनों भारत देमोकरसी है भारत मोडल अब डाइवरसिटी भी है भाशाय अनेक हैं बोली आनेक हैं परिजान अलेक हैं विवित्ता है बहुत हैं हमने उन सारे लोगों सारों को अधार पर आगे भढ़ना हैं मेरे प्यारे परिवार जनों देश के जब मैं एक्ता की बात करता हूं तब अगर गटना मनिपूर में होती है तो पीडा महराष्ट में होती है अगर बाड़ा साम में आती है तो बैचन केरला हो जाता है दिनी इंद्विस्तान के किसी भी हिस्से में कुछ भी हो हम एक अंगांगी भाव के अनुभूति करते हैं मेरे देश की बेटियों पर जुल्म नहो यह हमारा सामाज्यक विदाईत्व है यह हमारा पारिबारिक दाईत्व भी है और यह देश के नाते हम सब का दाईत्व है आज जब अफगानिस्तान से गुरु ग्रंद साब का स्वरुप को लाते हैं तो पुरा देश गवरोव के निभूति करता है जब आप दुनिया के किसी देश में कोवीड के काल में मेरा कोई शिक भाई लंगर लगाता है भूकों को खिलाता है और दुनिया में वहवाई होती हैं तो हिंदुस्तान का सीना चोड़ा हो जाता है मेरे प्यारे प्यरिवार जनों हमारे लिए जब नारी सम्मान की बात करते हैं मुझे अभी एक देश में दौरा कर रहा है तो वहाँ एक बहुत ही सीनियर मिनिस्टर उसने मुझे एक सवाल पूछा उसने कहा आपके हाँ बेटियां साइन्स और एंजिनेरिंग के विशों की पढ़ाई करती है क्या उसमें कैसा है मैंनों को कहा आज मेरे डेश में लड़कों से ज़्यादा बेटियां आज स्टेम स्टेम हैने साइन्स टेकनोलोजी इंजिनेरिंग और मैथ अधिक्तम भाग मेरी बेटियां ले रही है तो उनके लिए अचरत था ये सामर्त आज हमारे देश का देख रहा है मेरे प्यारे परिवार जनो आज 10 करोर महिला आए विमेंस सेल्फ हेल्फ में गुरूडी जुड़ी हुई है और विमेंस सेल्फ हेल्फ के साथ आप गाउं में जाएंगे तो आपको बैंक वाली दीदी मिलेगी आपको आंगनवाडी वाली दीदी मिलेगी आपको दवाई दिने वाली दीदी मिलेगी और अब मेरा सपना है दो करोर लगपती दीदी बनाने का गाओं में 20000 लगपती दीदाना और इसके लिए एक नया अभीकम वेज़ा साइंस और टेक्नलोजिय और हमारे गाओं के self health group की Benเขी रोन चलाने की ड्रोन रेपेर्इंग की Τरिइनिंग देंगे और हजारों ऐसे विमन self healorb group को हुआ बारत सरकार ड्रोन देंगी ट्रेनिंग देंगी और हमारे agriculture के काम कुपम्हें ड्रोन की सेव्य उपलब्द हो कि इसके लिए हम सुरुवात करेंगे प्रारम हम 15,000 विमेन सेल्फ हेल्फ ग्रुप के द्वारा ये ड्रोन की उड़ान का हम आरम कर रहे हैं कि मुझे विश्वास है कि इसके कारण हमारे परिवार जनों का कि मेरे प्यारे परिवार जनों कि आज देश आदुनिक्ता की तरफ बढ़ रहा है हाइवे हो, रेलवे हो, एरवे हो, आईवेज हो, इनफरमेशन वेज, वाटर वेज हो, कोई खेत्र ऐसा नहीं है जिस खेत्र को आगे बढ़ाने की दिशा में आज देश काम न करता हो पिछले नव वर्स में, कत्रिय क्षेत्रों में, हमने आजिवासिक्षेत्र में, हमारे पाड़ी क्षेत्र में, विकास को बहुत बर्द दया है हमने परबत माला, भारत माला, ऐसी योजनाओं के द्वारा, समाज के उस वर को हमने बल दिया है हमने केस की पाइपलाइन से हमारे पुर्वी भारत को जोडने का काम किया है हमने अस्पतालों की संग्या बढ़ाई है, हमने डॉक्टर की सीठे बढ़ाई है तागि हमारे बच्चे डॉक्टर बंडे का सपना पूरा कर सके हमने मात्रु भाषा में पढाने पर बल दिया है मात्रु भाषा में वो पढाइए कर सके उधिश्या में और मिरा ब्हारत की सुप्रिम कोर्ट का भी धन्यवाद करता हूं कि भारत की सुप्रिम कोर्ट ने कहा है की आप जो जज्यमेंट गे उसका जो उप्रेटि पांट होगा वो जो अदावत में आया है उसकी भशाद में उसको पलब्न बात्रू भाषा का महात्मा आज बढ़ रहा है बेरे प्यारे परिवार जनो आज तक हमारे देश के जो बॉर्डर विलेज हैं हमने वाइबरन बॉर्डर विलेज का एक कारकम शुरू किया है और वाइबरन बॉर्डर विलेज अब तक इसके लिए कहा जाता था देश के आख आखरी गाउं नहीं है सीमा पर जो नजर आ रहा है वो मेरे देश का पहला गाउं है अगर सुरज उखता है पुरब में तो उस तरब के गाउं में पहली सुरगी किरनाती है अगर सुरज ढलता है तो इस तरब के गाउं में आखरी कीरन उसको अलाब मिलता है यह मेरे पहले ग है सीमावर्ती गाउं है उसके 600 प्रधान आज इस लाल किले की पाचीश के इस महत्वपुर्ण कारकम का हिस्सा बनने के लिए पहली बार वो इतनी दूर तक आये हैं नए संग्चल्प और सामर्थ के साथ जुड़ने के लिए प्रधान आया है मेरे प्यारे परिवार जोनों हमने संतुलिक विकास के लिए एस परेस्ट्रिक एस परेस्ट्राइश के कलपना की और आज उसके सुखत प्रणाम मिल रहे हैं आज राज्य के जुपर नॉर्मल परामिटर से जो एस परेस्ट्रिक कभी बहुत पीछे थे वह राज्य में भी अच्छा करने लग गए हैं और मीज़े विश्वास है कि आने वाले दिनों में यह हमारे आकांची जिली अवारे आकांची भॉल अवश्य आगे बढ़ेंगे जैसे मैंने कहा था भारत का चरीत्र की चर्चा कर रहा था तो मैंने पहला कहा था भारत की एक ता दूसरा कहा था भारत स्रेश्ट स्कता की तरब बल दें तीसरा कहा था विमेल डेवलोप्मेंट की मैंने बात कही थी और मैं आज एक बात और कहन मैं चाहता हूं कि हम कि जैसे रीजिनल एस्पिरेशन में ने चौथी बात कही थी पांच भी महत्व की बाद और भारत में उस दिशा में और वह हमारा राष्ट्रिय चरित्रा विश्व मंगल के लिए सोचने वाला होना चाहिए हमें देश को इतना मजबूत बनाना है जो वि परिणाम है कि आज दुनिया में हमारा देश एक विश्व मित्र के रूपे विश्व का अतूर्ट साथी के रूपे आज मेरे देश की पहचान बनी है हमें जब विश्व मंगल की बात करते हैं तब भारत का मूलभूत विचार है उस विचार को हम आगे बढ़ाने लोग है और मुझे खुजी हैं कि आज अमेरिकी सांसत के भी कई चुने हुए गणमान्य प्रतिनीती भी आज हमारे पंदर अगस के इस आउसर में हमारे बीच में मौझूद है भारत की सोच कैसी है अब विश्व मंगल की बात को कैसे आगे बढ़ाते हैं अब देखिए हम जम सोचते हैं तो क्या कहते हैं हमने दुनिया के सामने ये सब्सक्राइब को लेकर करके हमारे साथ जूट रही है हमने कहा है वन संद वन वर्ल्ट वन ग्रीड रिन्यूबल एनर्जी के ख्षेत्र बहुत बड़ा हमारा स्टेटमेंट है आज दुनिया उसको स्विकार कर रही है कोविड के बाद हमें दुनिया को कहा हमारा भ्लूरे कunta को भी मारी के समन्दमें समान रूपसे एड्रेस किया जाएगा तब जाकर करें हम करेंगे हमने यहीं कर दुनिया जो संक्र से जूज रही है हमने रास्ता जिखाया है लाइप मिसंनलाँच किया हैं लाइप स्टील फड़ एंवार मैंइन्ट हमने दुनिया के सामने International Solar Alliance बनाया और आज दुनिया के कई देश International Solar Alliance का हिस्सा बन रहे हैं हमने बाव डायर्वर्सिटी का महत्तों देखते हुए Big Cat Alliance की व्यवस्ता को हमने आगे बढ़ाया है हमने प्राकृतिक आपदा के कारण Global Warming के कारण Infrastructure का जो उक्षान होता है उसके लिए दुरगामी व्यवस्ताओं की ज़रुत है और इसले Coalition for Disaster Resilient Infrastructure CDRI एक समाधान के रुपे दुनिया को दिया है विश्व आज समुद्रों को संगर्ष का केंद्र बना रहा है तब हमने दुनिया को सागर का प्लेटफॉर्म दिया है जो वैश्विक समुद्रिक शान्ति की गारंटी बन सकता है हमने पारंपारिक चिकित सापध्यज्यों को बल देते हुए डबली ओचा का एक ग्लोबल लेवल का सेंटर हिंदुस्तान में बनाने की दिशा में काम किया है हमने योग और आयुष के द्वारा विश्व कल्यार और विश्व के स्वस्त्रता की दिशा में काम किया है अन्य आज भारत विश्व मंगल की मजबूत नीव डाल रहा है इस मजबूत नीव को आगे बढ़ाना हम सब का काम है हम सब की जिम्यवारी है मेरे प्यारे परिवार जनों सपने अनेक है संकल्प साभ है नीतिया स्पस्ट है नियत के सामने कोई सवाल या निशान नहीं है लेकिन कुछ सच्चाईयों को हमें स्विकार करना पड़ेगा और उसके समाधान के लिए मेरे प्रियप परिवार जनों मैं आज लाल किले से आपकी मदज बांगने आया हूँ मैं लाल किले से आपके आशिरवाद मांगने आया हूँ क्योंकि पिछले सालों मैंने देश को जो समझा है देश की अवस्चताओं को जो मैंने परखा है और अनुभाव के आधार पर मैं कह रहा हूं कि आज गंबीरता पुर्वक उन चीजों को हमें लेना होगा आजादी के अमरिकान में 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा उच समय दुनिया में भारत का तिरंगा जंडा विक्सित भारत का तिरंगा जंडा होना चाहिए रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियाटना है और इसके लिए सुचीता पारदर्शीता और निस्पक्षता ये पहली आप मजबूती की जरूरत है हमें उस मजबूती को जितना जादा खात पानी दे सकते हैं संस्ताओं के माध्यम देख सकते हैं नागरिक के नाते दे सकते हैं परिवार के नाते दे सकते हैं ये हमारा सामोहिक दाईत्व होना चाहिए और इसलिए पिछले 75 साल का इतिहाद देखी है भारत के सामर्था में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्था को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा अतूट विश्वास है साथियो मेरे पियप परिवार जनो मेरा अखन अतूट एक निश्ट विश्वास है कि 2047 में जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा मेरा देश विक्सिद भारत बन के रहेगा और ये मैं मेरे देश के सामर्थ के आधार पर कह रहा हूं मेरे उपलब्ले समसादरों के आधार पर कह रहा हूं ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें यह आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलांग करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है हमारे देश की सारी समचाओं की जड़ में प्रस्टाचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्थ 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 को पूरी तरह नोच लिए प्रस्टाचार से मुक्ति प्रस्टाचार के खिलाब जंग हर की काई में हर ख्षेत्र बैं और मैं देश स्वासियों मेरे प्रिए परिवार जनों यह मोदी के जीवन का कमिटमेंट है यह मेरे अम्दियत प्रभ्यक्तित्र का एक कमिटमेंट है कि मैं प्रस्ताचार के खिलाब लड़ाई लड़ता रखूंगा दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिवारबाद ने इस परिवारबाद ने देश को जिस प्रकार जे जकड के रखा है उसने देश के लोगों के हक चिना है और तीसरी बुराई तुष्ट्री करन की है ये तुष्ट्री करने भी देश के मुल्फु चिंतन को देश के सर्वसमास वैशर हमारे राष्ट्रे चरित्र को दाग लगा दिये हैं तैस नैस कर दिया है इन लोगों ने और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों इसलिए मेरे प्यारे परिवार जनों हमें इन तीन गुराईयों के खिलाफ पूरे सामर्थ के साथ लड़ना है प्रस्ताचार परिवारबाद तुस्त्री करण ये चुनोतियां हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है जो हमारे देश के लोगों का जो आकांचा है उसका दमन करती है हमारे देश के कुछ लोगों के पाद जो छोटा पोटा सामर्थ है उसका शोशन करती है ये ऐसी चीजे है जो हमारे लोगों के आशा आकांचाओं को सवाल या निसान में गार देती है हमारे गरीब हो, हमारे दलीत हो, हमारे पिछडे हो, हमारे पसमांदा हो, हमारे आदिवासी भाई बहन हो, हमारी माताए बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है हमें प्रस्टाचार के खिलाब एक नफरत का वाहूल बनाना है जैसे गंदगी हमें नफरत पादा करते हैं मन में गंदगी पसंद नहीं है यह सारवजनिक जीवन की इससे बड़ी कोई गंदगी नहीं हो सकती और इतने हमारे स्वचता अभियान को एक नया मोड यह भी देना है कि हमें प्रस्टाचार से मुक्ति पानी है सरकार टेकनलोजी से प्रस्टाचार की मुक्ति के लिए बहुत प्रयास कर रही है आपको जानकर कहरानी होगी इस देश में पिछले 9 साल में एक काम मैंने ऐसे कि आकरा सुने को तो लोग करता है जैसे दस करोड़ लोग करीब करीब जो गलत फाइदा उठाते वह मैंने रोग दिया तो आप में से कोई कहेगा आपने लोगों सन्याय कर दिया जी नहीं यह दस करोड़ कौन लोग थे यह दस करोड़ वो लोग थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और उनके नाम पर उनके वीडो हो जाते थे वो वृद्ध हो जाते थे वो दिव्यांग हो जाते थे फाइदे लिए जाते थे दस करोड़े से बेनामी जो चीजे चलती थी उसको रोकने का पवित्र काम प्रस्टाचारियों की संपत्ति जो हमने जब्त किये नहीं वो पहले की तुल्ला में 20 गुना जादा की है मेरे प्यारे परिवार जनों यह आपकी कमाई का पैसा लोग लेकर के भागे थे बीस गुना जादा संपत्ति को जब्त करनेगा और इसने लोगों की मेरे प्रतिन नाराज की होना बहुत स्वाबाविक है लेकिन मुझे प्रस्टाचार के खिलाब की लडाई को आगे बढ़ाना है हमारे सरकारी व्यवत्ता ने पहले केमेरा के सामने तो कुछ हो जाता था लेकिन बाद में चीज़े अटक जाती थी हमने पहले की तुलना में कई गुना जादा अदालत में चार शिट की है और अब जमानते भी नहीं मिलती है वैसी पक्की व्यवस्ता को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हम इमानदारी से ब्रस्टाचार के खिलाब रड़ रहे हैं कि आज परिवारवात और तुष्टिकरन कि इसने देश का बहुत बड़ा दुर्भागी किया है अब लोगतंत्र में यह कैसे हो सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी और मैं विशेद बल दे रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी आज मेरे देश के लोगतंत्र में एक ऐसी विकृत प्रिवारवादी पार्टी और उनका तो मंत्र क्या है कि पार्टी आप सब्सक्राइब ली एड़ फैमिली और फॉर्द फैमिली इनका तो जीवन मंत्र यह है कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी उनका राजनितिक दल परिवार का परिवार के द्वारा और परिवार के लिए परिवारवाद और भाई भती जावात प्रतिभाओं के दुष्मन होते है योग्यता को नकारते हैं सामर्थ को स्विकार नहीं करते हैं और इसलिए परिवारवाद इस देश के लोगतंत्र के मजबूति के लिए उसकी मुक्ति जरूरी है सर्व जन हिताईद सर्व जन सुखाई हर किसी को हक मिले इस लिए और सामाजिक न्याई के लिए भी यह भौत अजो उसी प्रकारते तुस्ट्रीकरन तुस्ट्रीकरन का सामाजिक न्याय का सब्से बड़ा इतने सामाजिक न्याय को मौत के घाट उतार दिया है और इसलिए हमें तुष्टी करन प्रस्टाचार यह विकास का सबसे बड़ा दुश्मन है अगर देश विकास चाहता है देश 2047 विक्सित भारता सपना का साकार करना चाहता है तो हमारे लिए आवश्चक है कि हम किसी भी हालत में देश में प्रस्टाचार को सहन नहीं करेंगे इस मूड को ले करके चलना चाहिए मेरे प्यारे परिवार जनो हम सबका एक बहुत बड़ा महत्वपुन दायत्व है आपने जिस प्रकार से जिन्दगी जी है हमारे आने वाली पीड़ी को ऐसी जिन्दगी जीने के लिए मजबूर करना यह हमारा गुना है यह हमारा दायत्व है कि हमारे आने वाली पीड़ी को हम ऐसा सम्र्द देश दें ऐसा संतुलिद देश दें ऐसा सामाजे गिन्याय की दरोहर वाला देश दें ताकि छोटी छोटी चीजों को पाने के लिए उन्हें कभी भी संगर्ष न करना पड़े हम सभी का कर्तव्य हर नार्गिक का कर्तव्य है और यह अमरित काल कर्तव्य काल है हम कर्तव्य से पीछे नहीं उड़ सकते हैं हमें वह भारत बनाना है जो पुझ्य बापू के सपनों का था हमें वो भारत बनाना है जो हमारे स्वातंत्र सेदानियों का सपना था हमें वो भारत बनाना है जो हमारे वीर सहीदों का था हमारी विरांगनाओं का था जिनोंने मात्र भूमी के लिए अपना जीवन दे रिया था मेरे प्यारे परिवार जनो मैं जब 2014 में आपके पास आया था तब 2014 में मैं परिवर्तन का वादा लेकर के आया था 2014 में मैंने आपको वादा किया था मैं परिवर्तन लाऊंगा और 140 करोर मेरे परिवार जन आपने मुझे भरोसा किया और मैंने विश्वास पूरा करने की कोशिश थी Reform, Perform, Transform वो five साल जो बुष्वासT था वो विश्वास में बदल गया क्यों कि मैंने परिवर्थन का बादा किया था Reform, Perform, Transform के द्वारा मैंने विश्वादे को विश्वास के बदल दिया कठोर परिशम किया है, देश के लिए किया है, शान से किया है सिर्वर सरफ, नेशन फर्स्ट, रास्त सर्वपरी इस भाव से किया है 2019 में पर्फर्मंस के अधार पर आप समनु मुझे फिर से आशिरवाद दिया परिवर्तन के अभादा मुझे यहां ले आया, पर्फर्मंस मुझे दुबारा ले आया और आने वाले पांच साल अभूत पुर्व विकास के हैं 2047 के सपने को साकार करने का सबसे बड़ा स्वनिम पल आने वाले पांच साल है और अगली बार 15 अगस को इसी लाल के लिए से मैं आपको देश की उपलब्दियां आपके सामर्थ, आपके संक्रप, उसमें हुई प्रगती, उसकी जो सफलता है, उसके गवरवगान, उससे भी अधिक आप में विश्वास के सामने, आपके सामने मैं प्रस्तूस करूँग मेरे प्यारे प्रिये जनों, मेरे परिवार जनों, मैं आप मैंसे आता हूँ, मैं आपके बीच से निकला हूँ, मैं आपके लिए जीता हूँ, अगर मुझे सपना भी आता है, आपके लिए आता है, अगर मैं पसीना भी बहाता हूँ, तो आपके लिए बहाता हूँ, क्योंकि इसलिए नहीं कि आपने मुझे दाइत पो दिया है मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आप मेरे परिवार जन है और आपके परिवार के सदस्य के नाते मैं आपके किसी दुख को देख नहीं सकता हूँ मैं आपके सपनों को चूर-चूर होते नहीं देख सकता हूँ मैं आपके संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए आपका एक साथी बन करके आपका एक सेवक बन करके आपके साथ जुड़े रहने का आपके साथ जीने का आपके लिए जूजने का मैं संकल्प लेकर के चला ह हुआ इंसान हो और मुझे भी स्वास है हमारे पूरवजों ने आज अधी के लिए जो जंग लड़ा था जो सपने देखे थे वो सपने हमारे साथ है आज अधी के जंग में जिन्नों ने बलिजान दिया था उनके आशिरवान हमारे साथ है और 140 करोर देशवाचियों को एक ऐ कैसा अवसर आया है ordered हमारे लिए एक बहुत बड़ा संबल लेकर आया कि और इसलिए मेरे प्यारे पिए आजए एक में आप सालबात कर लाके पहला बर्स है ये अमृत काल के पहले बर्ष पर जिम्में आपसे बात कर रहा हूं तो मैं आपको पुरे विश्वात से कहना चाहता हूं चलता चलाता काल चक्र अमृत काल का भाल चक्र सबके सपने अपने सपने सबके सपने अपने सपने पन पे सपने सारे सबके सपने अपने सपने पन पे सपने सारे धीर चले वीर चले चले युवा हमारे नीती सही रीती नई गती सही राहन रे गती सही राय नई चुनो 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 ती सीना तान चुनो चुनोती सीनातान जग में बढ़ाओ देश का नाम मेरे प्यारे परिवार जड़ो हिंदुस्तान के कौने कौने में बैठे हुए मेरे परिवार जड़ो दुनिया के कौने कौने में जाकर के बसे हुए मेरे परिवार जड़ो आप सबको आजादी के पावन परवकी फिर एक बार मैं बहुत बहुत शुब काम राय देता हूँ और यह अमरत काल हम सब के लिए करतब यह काल है ये अमर्त काल हम सब को माभारती के लिए कुछ कर गुजारने का काल है आजादी का जब जंग चल रहा था 1947 के पहले जो पीडी ने जन्म लिया था उन्हें देश के लिए मरने का मोखा मिला था वो देश के लिए मरने के लिए मोखा नहीं छोड़ते थे लेकिन हमारे नसीम में देश के लिए मरने का मौका नहीं है लेकिन हमारे लिए देश के लिए जीने का इस से बड़ा कोई Associate है हमें पल पल देश के लिए जीना है इसी संकल्प के साथ इस अमरित काल में एक सो चालीस करोर देश वाच्यों के सपने संकल्प भी बनाने हैं एक सो चालीस करोर देश वाच्यों के संकल्प को सिद्धी में भी परिवर्तित करना है और 2047 का जब तिरंगा जंडा फैरेगा बिश्वा एक बित्सित भारत का गुंगान करता होगा इसी विश्वास के साथ इसी संकल्प के साथ मैं आप सबको अनेक अनेक शुक्तामनाई देता हूँ बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ यहिन् ४ारत माता की property बारत माता की बंदेप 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 Ee बहुत बहुत दनेवाद